First word है मिंगल, और मिंगल का मीनिंग होता है to mix with other things और पीपल, ठीक है। और ये एक वर्ब है, इसके तीनों फॉर्म हो जाएंगी mingle, mingled, mingle. Second verb है हमारा ड्रिफ्ट, और ड्रिफ्ट का मीनिंग होता है बह जाना या फिर उद्देश्यहीन भटकना। Like he drifted from room to room, या फिर the boat drifted out to sea. और ड्रिफ्ट की तीनों फॉर्म हो जाएंगी ड्रिफ्ट, ड्रिफ्टेड, ड्रिफ्टेड। और ड्रिफ्ट को नाउन के रूप में भी यूज़ किया जा सकता है। ड्रिफ्ट का प्लूरल हो जाएगा ड्रिफ्ट्स, और जब ये नाउन के रूप में होगा तो इसका मीनिंग हो जाएगा बर्फ का ढेर या फिर रेत का ढेर। The word third is shell. एक होता है S H A double L shell, वो दूसरा वो एक हेल्पिंग वर्ब होती है। S H E double L shell एक वर्ब है और नाउन भी है। शेल का मीनिंग होता है टू शेल पीस, लाइक मतलब छिलके उतारना, छिलका उतारना शेल। और शेल अगर नाउन है तो शेल का मीनिंग होता है a hard covering that protect nuts. जैसे अखरोट होता है, अखरोट का जो ऊपर का कवर होता है वो शेल कहलाता है। The fourth word is whereabouts. Whereabouts होता है किसी जगह के आसपास या फिर कोई जगह का नाम या फिर पता, किसी का पता, तो उसको हम वेयर अबाउट्स बोलते हैं। फिफ्थ मीनिंग है लोप साइडेड। लोप साइडेड का मतलब होता है तिरछा, एक साइड से छोटा होना। आ, और ये एक एडवर्ब है, जैसे कि हम बोल सकते, ये एक एडजेक्टिव है, जैसे कि हम बोलते हैं लोप साइडेड स्माइल, तिरछी स्माइल। हॉलवे, हॉलवे एक नाउन है, कॉरिडोर या फिर एंट्रेंस भी हम इसको बोलते हैं। अब हम आते हैं हमारे सेवन मीनिंग पर। सेवन मीनिंग है हमारा कैरल। कैरल एक क्रिश्चियन सॉन्ग होता है जिसको मिलकर गाया जाता है। फिर है गेप। गेप का मीनिंग हमारे पास हो जाएगा एक पूरी तरह से खुला होना कोई चीज़, गेप। और उसके बाद नाइन वर्ड है सफ्यूज। सफ्यूज का मतलब होता है भरा होना किसी चीज़ में, जैसे कोई भी रूम है तो वो रूम रोशनी से भरा हुआ है, इस तरीके से भरा होना। The room was suffused with warmth and light from the fireplace.
The next word is chorus. Chorus एक नाउन वर्ड है और कोरस का मीनिंग होता है something that a lot of people say together. जब एक साथ लोग चिल्लाते हैं कुछ भी तो उसको हम कोरस बोलते हैं। ये नाउन और वर्ब में भी ये यूज होता है। वर्ब इसके तीनों फॉर्म हो जाएंगी, chorus, chorused, chorused. The next word is tenderly. Tenderly का मीनिंग होता है कोमलता के साथ और ये एक एडवर्ब है। जिस वर्ड के पीछे एल वाई होता है वो मोस्टली एडवर्ब होता है। नेक्स्ट वर्ड है twelve stroke. Stroke, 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 यह एक वर्ब है। स्ट्रोक का मतलब होता है to move your hand gently over somebody, like to stroke a dog. जैसे हम एक हमारे डॉग पर हम प्यार से सहलाते हैं तो वो स्ट्रोक होता है, उसको स्ट्रोक बोलते हैं। वैकेंटली, वैकेंटली में भी एल वाई है और ये एक एडवर्ब है और वैकेंटली होता है उदासीनता के साथ, किसी को देखना उदासीनता के साथ, बातें करना उदासीनता के साथ, एकदम भाव शून्य होकर। तो ये हमारी थी important meaning. Thank you so much.